Good morning dear students, hope you all are fit and fine. आज के इस वीडियो में हम पाठ आठ कुछ कर दिखलाएंगे का अभ्यास कार्य कंप्लीट करेंगे। लिखिए के अंतर्गत सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। ये आपको बुक में ही कंप्लीट करना है, जिसमें क है हमें किससे नहीं घबराना चाहिए। आपको चार ऑप्शन दे के रखे हुए हैं, आपको यहाँ पर संघर्षों से नहीं घबराना चाहिए पर टिक करना है, या पेंसिल से ही बुक में फिल करेंगे। ख देखते हैं, जन जन में क्या जगाने की बात की गई है। यहाँ हम सद्भाव पर टिक मार्क करेंगे, जन जन में सद्भाव जगाने की बात की गई है। ग देखते हैं, भारत की कीर्ति फहराएंगे। यहाँ पर हम ध्वजा पर टिक मार्क करेंगे, भारत की कीर्ति ध्वजा फहराएंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, पंक्तियाँ पूरी कीजिए। क है गाएंगे हम, इसको आपको इसके पहले क्या आएगा वो फिल करना है। गीत प्यार के गाएंगे हम, सबको गले लगाएंगे हम। तो यहाँ पर ये पंक्तियाँ कंप्लीट होती हैं। ख देखते हैं, जन जन में सद्भाव प्रेम के सुंदर भाव जगाएंगे। भी आपको पेंसिल से ही अपनी बुक में फिल करना है। ग है उन्नत गिरी पर निज भारत की, उन्नति गिरी पर निज भारत की कीर्ति ध्वजा फहराएंगे। घ है माँ तेरी सौगंध देश हित कुछ करके दिखलाएंगे। आपको कविता की ये पंक्तियाँ बुक में ही पेंसिल से फिल करनी है। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन है अर्थ लिखिए। ये भी आपको बुक में ही कंप्लीट करना है। क है एक धर्म है एक जाति है, इसका अर्थ क्या है ये आपको यहाँ पर लिखना है। सद्भाव प्रेम ही धर्म है और जाति है, यही बात जन जन में दोहराना है। आप इसको भी पेंसिल से ही बुक में फिल करेंगे। ख है संघर्षों से क्या घबराना, आगे बढ़ते जाएंगे। इसका क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ हम लिखेंगे हमें हमेशा मुसीबतों का सामना करना चाहिए, उससे घबराना या हारना नहीं चाहिए और बिना रुके आगे बढ़ना चाहिए।
नेक्स्ट फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, कविता की वे पंक्तियाँ लिखिए जिनमें बच्चों ने कुछ कर दिखाने की बात कही है। तो यहाँ पर हमको पोएम की वो लाइन से लिखनी है जिसमें बच्चों ने कुछ कर दिखाने की बात कही है। तो पहली लाइन है, वक्ष चीर के चट्टानों का रास्ता नया बनाएँगे। ये भी पेंसिल से ही बुक में फिल करना है। सेकंड है, उन्नति गिरी पर निज भारत की कीर्ति ध्वजा फहराएँगे। ये सारा बुक वर्क आपको बुक में ही पेंसिल से नीट एंड क्लीन राइटिंग में कंप्लीट करना है। So thank you students, have a nice day.